सब्सक्राइब करने जा रहे हैं क्लास 10 के साइंस का मौडल टेस्ट पेपर वन जो कि पंजाब बोर्ड ने रिलीज किया है और इसलिए एक्जाम्स के पॉइंट ओ व्यू से बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है यह पेपर आपके प्री बोर्ड और फॉइनल एक्जाम्स दो तो पहले मल्टिपर च्वाइस क्वेस्चन जिए वह आपसे पूछे गए है एक नंबर के यह क्वेस्चन है पहला प्रीथ ब्रॉट सम मेंट फ्रम दे मार्के गोर्प्रीथ जो है वह कैसा थे पुदीना मार्केट से लेकर आता है और थोड़े टाइम बाद यानिकी थोड स्मेल आने लगी है और यह किस वज़े से हुआ है ठीक है इसका आंसर जो है वह आपको कंफर्म कर ले ना मुझे इसका आंसर कंफर्म नहीं है नेक्स्ट क्वेस्चन देखते हैं नेक्स्ट है वेन वी मिक्स लीड निट्रेट और पोटेशियम आयोडाइड तो जब लीड पोटेशियम आयोडाइड के साथ जो है वो मिक्स किया जाता है तो एक यलो पर्सिपिटेट जो है वो फॉर्म होता है और इसका नाम क्या है तो इसका नाम जो है वो क्या होता है लीड आयोडाइड ठीक है आपको क्या से याद रहेगा लीड यहां से लिया गया है और आयो होता है ठीक है अगला question है ताटरिक एसे इस फाउंड इन तो ताटरिक एसे वह किसमें पाया जाता है तेमरेंट यानिकी इमली में पाया जाता है next question है the ability of metals to be drawn into thin wire is known as metal की जो कभिलेत होते हैं जिसकी वजह से उसे जो है वह तारों में बदला जा सकता है wires बनाई जा सकती है तो उसको क्या बोला जाता है उस ability का नाम क्या है ductility ठीक है इसके बाद है during the electrolytic refining of copper cathode is made of copper की refining करनी है तो जो cathode है वो किस चीज का बना होगा वो pure copper का बना होगा ठीक है अगला question है what is full form of ATP तो ATP का full form जो है वो क्या है तो ATP का full form होता है adenosine triphosphate ठीक है adenosine triphosphate तो यह आपका जो है वो a option जो है वो correct है ठीक है इसके बाद जो है अगला question है what happens when water is released from guard cell तो क्या होता है जो पानी को जो है वो guard cell से release किया जाता है तो इसकी वज़े से guard cells जो है वो open हो जाते है guard cell get open ठीक है next question है select the mode of excretion in plant plant में जो excretion का mode होता है excretion क्या होता है waste material basically जो है वो बाहर निकालना तो उसका mode क्या होता है तो dead leaves के थूँ भी होता है ठीक है और इसके लावा transpiration जो है वो भी होता है cellular vacues के थूँ भी होता है तो all of the above इसका answer हो जाएगा अगला question है which part of the brain can be divided into two hemisphere तो brain का कौन सा part है जिसे दो hemisphere में divide किया जा सकता है तो four brain को जो है वो divide किया जा सकता है next question है which of the following is not an involuntary action तो इसमें से कौन सा जो है वो involuntary action नहीं है ठीक है तो involuntary action जो कि हम मतलब कि चाहते नहीं है अपने आप हो जाता है ठीक है तो मतलब कि हमारा इसमें विल नहीं होता तो यहां पर जो है वो जो chewing है यह हम जानकर करते है ठीक है तो वो involuntary action नहीं है salivation मुह में जो saliva आता है वो हम जानकर नहीं ले चाहते है वो अपने आप आप जाता है ठीक है the disease caused due to sexual contact sexual contact की वज़े से जो बिमारी फैलती है वो कौन से होती है AIDS ठीक है next है the human which has XY chromosome जिसमें की XY chromosome होता है वो कौन से gender का होगा तो XY जो होता है वो पाया जाता है male में ठीक है और XX जो है वो पाया जाता है female में तो XY पूछा है इसलिए male इसका answer है अगला question है which of the following material cannot be used to make a lens इसमें से कौन सा material है जिसका अस्तमाल lens बनाने के लिए नहीं किया जा सकता तो clay का अस्तमाल जो आप lens बनाने के लिए नहीं कर सकते जो आप से पूछा गिया है वो है spirogyra का जो mode of reproduction है ठीक है वो कौन सा होता है तो वो होता है fragmentation ठीक है यह basically जो है method of reproduction होता है ठीक है और next question जो हमसे पूछा गया है वो है what will be the color of sky when seen from moon तो जब आप मून से जो है वो sky का color देखोगे तो वो कैसा होगा तो वो black होगा क्यों होगा क्यों कि जो है वो moon का जो है वो अपना atmosphere जो है वो नहीं है जिसकी वज़े से light जो है वो नहीं बिखरती और आ इलेक्ट्रक बल्ब का जो filament है ठीक है तो वो जो है वो किस चीज से बना होता है बेसिकली जो बल्ब होता है ना जो पुराने टाइप का जो बल्ब आता था आपको याद है उसमें कुछ इस तरीके से जो है वो यहां पर तार सी लगी होती थी यह जो बेसिकली तार होती है किस चीज से बनी होती है तो यह तंग्स्टन से बनी होती है ठीक है इसके बाद अगला कुछेजिन है चुग दा इंस्ट्रूमेंट यूज्ट्वासर्कृत्ट फार्यक्ट को यहां पर आंसर हो गया next question है what is the molecular formula of ozone ozone का molecular formula क्या होता है तो वो O3 होता है next question है which of the following is not non-biodegradable मतलब कि जो सडगल के खत्म नहीं होती है तो वो कौन सा है तो basically यहाँ पर plastic water और glass दोनों है इस करके यह word यहाँ पर grass था मैंने आपके book में जो है वो टेली किया था यह grass के according होगा ठीक है तो क्योंकि glass और plastic bottle दोनों ही non-biodegradable होते हैं ठीक है तो यह grass होगा तो हम plastic bottle को tick कर सकते हैं ठीक है अगला जो है वो matching आपको दिया गया है matching में ammeter जो है वो किसके साथ connect है वो हो गया हमारा electric current के साथ connect है यह हो गया इसके बाद unit of resistance जो है उसको हम ohm में करते हैं ठीक है यह ohm से connected है इसके बाद near sightedness जो है वो concave lens से connected है तो यह हमारा जो है वो 13 हो गया फिर आपसे mirror formula पूछा है तो यह mirror formula है यह हो गया आपका 14 और drinking alcohol जो है इसमें ethanol होगा तो वो हो गया आपका 15 ठीक है अब यह 25 जो है वो आपके question हो गया वो सारे एक एक number के थे इसके बाद अब आजाते हैं दो-दो number के question पर जिसमें से आपने किसी 11 questions को attempt करना है ठीक है तो यहाँ पर जो question आपसे पूछा गया है compare the functioning of aloveli in lungs and nephrons in the kidney तो लंक्स में aloveli का और kidney में nephrons के function को compare करना है उसनके structure और functioning के according ठीक है कि वो बनावाट उनकी कैसी है और किस तरीके से काम करते हैं तो लंक्स के aloveli में this is a functioning unit of lung lung का यह functioning unit है और nephrons होता है वो kidney का है ठीक है आप्रोक्सिमेट्ट्री 30 करोड अलोवली इन इच लंक्स में 30 करोड अलोवली जो है वो लगबग होते हैं जबकि वहीं पर kidney में 10 lakh neurons sorry nephrons जो होते हैं ठीक है इसके बाद है aloveli provides a large area for exchange of gases तो यह basically काफी बड़ा area provide करता है ताकि जो gases का exchange है वो हो सके ठीक है basically जैसे कि हम लोग oxygen जो हो inhale करते हैं और carbon dioxide जो हो exhale करते हैं वो process हो सके ठीक है जबकि इनका जो nephrons का kidney में जो हो large area नहीं होता इसके बाद यह जो है वो it exchanges oxygen and carbon dioxide gases exchanges of gases आपको याद रहेगा ठीक है तो oxygen and carbon dioxide gases को exchange करते हैं जबकि kidney क्या करता है मतलब कि हमारे body में जो water है ना उसको basically filter करता है ठीक है तो it controls the amount of water and mineral तो यह water और mineral को जो हो basically control करता है ठीक है अगला question देखते है why should a magnesium ribbon be rubbed before burning in the air तो magnesium ribbon को जो है जलाने से पहले मतलब environment में जलाने से पहले rub क्यों किया जाता है because there is a layer of magnesium oxide on the magnesium ribbon क्योंकि magnesium ribbon के उपर magnesium oxide का layer होता है ठीक है परत होती है और जिसकी वज़े से जो है वो allowed नहीं करता कि वो oxygen के साथ react कर सके और जब तक वो oxygen से react नहीं करेगा वो burn नहीं होगा clear है next question को देखते है why should curd and other source substances not be captain brass or copper vessels तो जो मतलब कि दही है या दूसरे जो खटे पदार्थ है उन्हें brass या copper vessel में क्यों नहीं रखा जाता तो curd and other source substances contains acid क्यों नहीं रखा जाता क्योंकि यह जो खटे पदार्थ होते है या दही होता इनमें acid होता है चीक है therefore when they are kept in brass and copper vessels the metal react with the acid to liberate hydrogen gas तो basically जब इनको इस metal में रखा जाएगा तो यह जो है इसके साथ react करेंगे और harmful products यह बनाएंगे और इस तरीके से खाने को बरबात करेंगे spoil कर देंगे next is the role of acid on our stomach ठीक है कि हमारे जो पेट में acid है basically axial होता है ठीक है उसका क्या role है तो यह answer जो है वो गलत है यहां पर ठीक है हम लोग इसको जो है वो देख लेते हैं तो basically यह क्या करता है जो acid होता है हमारे stomach में वो जो है वो खाने को digest करने में हमारी help करता है इसके अलावा हमारे खाने में जो bacteria present होता है उसे मार जेता है क्योंकि बहुत strong acid होता है ठीक है तो इसका answer में आपको यहां पर लिख देती हूं the acid in our stomach is important because it helps us it helps us to digest digest our food our food it also it also kills bacteria that may be present in our food take care that may be present in our food question है what are the two properties of carbon which lead to the huge number of carbon compound we see around us तो carbon की दो properties basically बताना है जो कि हमें आपने आसपास basically कह सकते हो कि देखने को मिलता है तो सबसे पहले आपके बढ़ने से पहले अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है हमारी वीडियो आपके लिए कि किसी भी तरीके से हेलफूल है तो चैनल को फटाफट से सबस्क्राइब कर दो क्योंकि यहां पर इस तरीके का helpful content upload होता रहता है चलिए next question पर चलते है next question जो है वो कहता है कि how does our body respond when adrenaline is secreted in our blood तो जब adrenaline जो है वो हमारी blood में secret होता है तो हमारी body कैसे response करती है when someone is in danger or in emergency then adrenal gland secrete adrenaline hormone तो जब कोई खत्रा होता है या कोई accident होता है कोई emergency होती है basically ठीके तो हमारी जो body होती है basically जो जो हमारा adrenal gland है वो adrenaline hormone जो है वो release करता है it is secreted directly into the blood and is transported to different part of the body तो यह directly blood में secret होता है और अलग-अलग body की part पहुंच जाता है it speeds up the heart beat इसकी वसे हमारे दिल की दड़कन तेज हो जाती है and hence supplies more oxygen to the muscle और हमारे muscles में ज्यादा oxygen जो हो provide होता है ठीके this result in increasing breathing rate जिसकी वसे क्या होता है हमारी सांस लेने की प्रक्रिया है breathing rate वो तेज हो जाती है blood pressure भी बढ़ जाता है which enables them to fight with such urgent situation जिसकी वज़े से जो urgent situation उनके सामने आती है उससे वो fight करने के लिए capable हो जाते है ठीक है सक्षम हो जाते है अगला question है how is the sex of a child determined in human being तो बच्चों में लिंग का जो है वो किस तरीके से नुमान जो है वो लगाया जा सकता है अब male has xy sex chromosome एक male में ठीक है xy chromosome होता है ठीक है और and produces two type of sperm अब वो दो तरीके के sperm produce करते हैं 50% x होंगे और 50% y chromosome होंगे ठीक है जबकि जो एक female है उसमें सिर्फ xx sex chromosome होता है जो कि 100% होता है तो अगर यह जैसे यह male का xx chromosome है और यह male का xy chromosome है अगर यह x जो है वो y के साथ जो है वो connect हो जाता है ठीक है अगर xy बन जाता है तो जो बच्चा होगा वो क्या होगा male अगर x के साथ जो है वो x connect हो जाता है यानि कि xx हो जाता है तो वो जो बच्चा होगा वो क्या होगा female ठीक है तो इस तरीके से जो है वो डेटर्माइन जह वो किया जा सकता है अगला question है, define principal focus of a concave mirror, तो concave mirror का principal focus क्या है, उसकी definition आपने बतानी है, तो वो क्या होता है, जैसे ये हमारा concave mirror है, तो यहां जो है, यह जो line आपको दिख रही है, यह जो है, वो हमारा क्या है, principal axis है, इसी पर हम principle focus देखने को मिलता है, तो जो incident raise होती है, ठीक है, वो इसके parallel होती है, principal focus के थ्रून, तो जब यह उसे टक्रा कर वापिस आती है, तो जहां पर यह जो है, वो तक्रा कर वापिस आएगी, तो जिस point पर टक्राएगी, इस इस question है, what is meant by accommodation in human eye, accommodation in human eye से क्या समझते हो, तो basically हमारे eye lens की वो काभिलियत होती है, जिसकी वज़े से वो focal length को जो है, वो adjust करता है, ताकि हम past की या दूर की चीज़े देख सके, और इसी को power of accommodation of eye कहते हैं, ठीक है, अगला question है, give the characteristics of magnetic field line, magnetic field line के characteristics, यानि के लक्षन बताने हैं, तो magnetic field line जो है, वो start होती है, north से, और south तक जाती है, ठीक है, और यह कभी भी एक दूसरे को नहीं काटती, अगला question है, what is ozone, and how does it affect an ecosystem, ozone क्या होता है, और यह हमारे ecosystem को किस तरीके से प्रभावित करता है, तो ozone यानि की जो O3 है, ठीक है, यह एक triatomic molecule है, oxygen का, 3 है तो मतलब triatomic, ठीक है, तीन atoms हैं इसमें, basically O3 जो है, this forms a layer in the upper atmosphere, यह हमारे जो atmosphere का upper layer है, वो ozone से बना होता है, it shields the surface of the earth, यह earth को basically cover करता है, shield करता है, from ultra violent radiation, ठीक है, या उस कह सकता है, उसे बचाता है, UV rays से, coming from the sun, as these raditions are, जो कि sun से मिलता है, और यह जो rays होती है, जह हमें, मतलब बहुत ज़दा harmful होती है, basically skin cancer कर सकती है, and cataracts in human, तो human में cataracts जो है, वो कर सकती है, ठीक है, इसके लावा यह फसलों को खराब कर सकती है, क्या चीज, UV rays, ठीक है, अगला question है, which two gases are related during electrolysis of water, तो कौन सी two gases release होती है, जो water का electrolysis किया जाता है, ठीक है, तो जो two gases release होंगी, जब water को electrolysis किया जाएगा, तो water basically H2O से बना होता है, तो hydrogen gas release होगा, और दूसरा oxygen होगा, chemical equation के थूरू बताना है, तो two H2O, जो hydrogen हो अलग हो जाएगा, oxygen जो हो अलग हो जाएगा, अगला question है, why do stars twinkle, stars twinkle करते हैं, यानि कि टिम टिम आते हैं या चम चम आते हैं, ठीक है, तो star twinkle due to atmospheric reflection of light, अब क्योंकि atmospheric reflection of light है, उसकी वज़े से हमें twinkle होता हुआ नजर आता है, stars जो हो अर्च से बहुत जादा दूर है, और इसलिए ये एक point की तरह से जो हो हमें दिखता है, ठीक है, when the light coming from stars enter the earth's atmosphere, it gets reflected, और क्योंकि हमारे environment में जो है, वो gases है, हवा जो है, वो move कर रही होती है, तो basically जो है, वो जब earth's atmosphere में आता है, तो वो हमें reflected होता हुआ दिखता है, because of the variation in the air density, तो कहीं पर air की density कम है, कहीं पर जादा है, तो अलग-अलग level है हमारे atmosphere का, जिसकी वज़े से जब ये हम हमारे आखों तक आता है, तो हमें जो हमें चेंजेज होते हुए नजर आते है, और उसी को हम लोग जो है, वो क्या कहते है, कि stars जो है, वो twinkle कर रही है, ठीक है, अगला question है, what would be the deficiency of hemoglobin in our bodies, तो हमारे bodies में अगर hemoglobin की कमी हो जाए, तो उसका result क्या होगा, तो deficiency of hemoglobin in blood can decrease the oxygen supply है, तो अगर hemoglobin की कमी हो जाएगी, तो हमारे body में oxygen का supply जो है, वो भी कम हो जाएगा, ठीक है, this can lead to deficiency of oxygen in the body cell, तो जिसकी वज़े से क्या होगा, body cell में भी oxygen की deficiency हो जाएगी, यानि की कमी हो जाएगी, और इसकी वज़े से जो है, वो anemia नाम की बिमारी हो जाती है, ठीक है, इना question है, a doctor has prescribed a corrective lens of power plus 1.5D, ठीक है, तो lens का ये number है, find focal length of lens, तो lens का focal length जो है, वो find out करना है, is prescribed lens diverging और converging, तो ये जो lens है, वो diverging है, कि converging है, वो भी आपने बताना है, तो lens जो है, वो हमें दिया गया है, 1.5D, ठीक है, तो वो दिया है, इसके बाद जो focal length है, वो हमने find out करन है, तो P is equal to 1 upon F होता है, यहाँ पर जो है, वो हमने value जो है, वो put कर ली है, ठीक है, 1 upon F है, ठीक है, तो हम इसको, जो है, या तो हम कह सकते हैं, कि जो F है, वो 1 upon P के equal है, तो यहाँ पर value जो है, वो put कर देते हैं, यह हो गया, आपका 1.5, ठीक है, पॉइंट हटाओगे, तो यह क्या हो जाएगा, 10 और यह 15 हो जाएगा, कटिंग करोगे इसकी, तो यहाँ पर क्या जाएगा, 0.66 मीटर, ठीक है, अब यह क्यों कि positive का है, ठीक है, तो यह जो है, वो कि स्ट्राप का लेंस हुआ, कन्वर्जिंग लेंस हुआ, तो फोकल लेंस है, और कन्वर्जिंग ल उसको copper sulfate solution में डाला जाता है, तो उसके कुछ ट्राइम बार आपको क्या-क्या observe करोगे आप, equation के तुरू आपने समझाना है, ठीक है, तो due to high reactivity of iron than copper, iron की reactivity जादा होती है, as compared to copper, iron displaces copper from blue copper sulfate solution forming iron sulfate, तो iron जो है, वो copper को displace कर देगा, from blue copper sulfate solution forming iron sulfate, तो अब वो iron sulfate बन जो कि green color का होगा, तो equation के तुरू, Fe ferrous हो गया, यानि कि iron हो गया, उसको copper sulfate के साथ क्या, copper sulfate का color क्या है, blue है, ठीक है, तो उसके साथ जो है, वो खिया, तो ये क्या बन गया, Fe SO4 बन गया, जो कि green color का हो गया, और copper जो है, वो इसमें से अलग हो गया, अगला question है, homologous series क्या ह है, example के तुरू आपने बताना है, तो homologous series, जो है, वो क्या होता है, ये series होती है, carbon compound की, that have different number of carbon atom, but contains the same function group, तो जो की एक ही function group की होंगे, लेकिन इनमें carbon atoms जो है, वो अलग-अलग numbers के देखने को मिलेंगे, ठीक है, all members of homologous series have similar chemical property, और इनमें सभी की लगए chemical properties, जो है, वो एक difference होगा, वो CH2 होगा, ठीक है, तो कुछ example जह हो यहाँ पर alcohol group के जह हो दिये हुए है, ठीक है, next question है, draw the structure of neuron and explain its function, तो neuron का diagram आपने बनाना है, और उसके function को आपने बटाना है, ठीक है, तो ये diagram बहुत अच्छे से कर लेना, बहुत ज़्यादा important है, neuron जो है, वो एक fundamental unit है, nervous system का हमारे, nervous system में तीन पार्ट होते हैं, basically, exon, dendrite and cell body, ठीक है, तो जो exon होता है, it conducts message away from the cell body, तो जो exon होता है, वो message को जो है, वो basically conduct करता है, ठीक है, message जो है, उससे transfer होता है, जो dendrites होते है, ठीक है, यह जो छोटी सी आपको यह सब दिख रहे है, यह dendrites है, it receives information from exon, यह exon से information receive करते हैं, ठीक है, information जो हो यहां से receive होगा, and conduct the message towards the cell body, और cell body के cell तक जो है, यह basically cell body तक पहुंचा देते है, अब cell body क्या है, ठीक है, तो it contains nucleus, यह जो cell body यहां पर आपको दिखाया हुए है, तो यहां इसमें क्या क्या होता है, इसमें nucleus होता है, इसमें nucleus होता है, इसके होते हैं, maintenance से और growth से, ठीक है, अगला जो question हम से पूछा गया है, वो है, right two differences between real image and virtual image, real image or virtual image में क्या अंतर है, वो बताना है, what will be the size of image formed by a convict lens when object lies at 2F, ठीक है, यह रिकि 2F पर कोई object lie करेगा, तो image जो है, वो किस तरीके की बनेगी, मैं से का size क्या हो का वो बताना है, तो real image हो एक्च्छल में इमेज बनेगे, वर्च्छल में बनेगे, वर्च्छल में बनेगे, वर्च्छल इमेज होता है अभासी, तो real image, it is formed by the actual insertion intersection of reflected rays, तो यह actual intersection होगा, reflected rays का, inverted, मतला होगा, it can be obtained on the screen, screen पे अप्टेम किया जा सकता है, यह जो होते है, virtual intersection of reflected rays की विज़े से होता है, इरेक्ट होते हैं यह इन्वर्टेड है यह इरेक्ट और यह स्क्रीन पर नहीं बनेंगे तो अगर तु फोकल लेंथ पर जो है वहेसिकली जुए हे तो इसका साइज जितना अब्जक्ट होगा सेन्म सिमिलर साइज होगा कह सते हूब इसके कारण है और इसको कैसे ठीक किया जा सकता है यह आखो का वो डिफेक्ट होता है जिसमें जो है हम पास की चीजे क्लियरली देख सकते हैं बडूर की चीजे जो हमें धूंदरे दिखाई दिए तो इसके क्या कारण होते हैं इसके अलावा जो फोकल लेंथ है आई लेंस का वो डिक्रीज हो जाए ठीक है अभी रिख सकते हो कि मायोपिया को करेक्ट करने के लिए कंकेव लेंस का इस्तमाल किया जाता है यह आगे बताया है कि इनवर्ड साइड जो है वो कॉप्ड होता है ठीक है और कंकेव लेंस का इस बन रही थी उससे protection होता है और इस तरीके से वह परसंज है वह clearly देख पाता है ठीक है अगला question is what is biological magnification biological magnification क्या है with the levels of this magnification be different a different level of the ecosystem तो क्या यह ecosystem की अलग-अलग level पर अलग-अलग magnification देखने को मिल सकता है लिए जो biological magnification होता है वो क्या है कि बेसिकली जो food chain है यह वह त्में कोई वाज झाया यह आगया है तो यह अलग लग लेवल पर अलग देखने को मिलता है और सबसे टॉप लेवल पे जो होगा ठीक है जिसने सबसे बाद में उसे खाया तो वहां पर यह सबसे ज़ादा देखने को मिलेगा as compared to first tropic level ठीक है अगला question है how does chemical coordination take place in plant यह chemical coordination जो है वो plant में किस तरीके से होता है chemical coordination occurs in plant with the help of plant hormones तो जो chemical coordination है plants में वो plant hormones की मदद से होता है different plant hormones help to coordinate growth अलग-अलग जो hormones होते है plants के तो वो उसको help करते है growth में development में या environment किसे किस तरीके से response करना है ठीक है उसके लिए जैसे कि oxygen promote cells growth जो oxygen है वो cell growth को जो है वो help करता है इसी तरीके से जो इस तरीके से जो है काफी सारे cells जो है वो इस तरीके से या जो chemical coordination का आपको एक्जांपल दिया है तो वो हो सकता है ठीक है आपको भी दो या तीन example लेख सकते हैं अगला question है the focal length of a concave lens is two meter तो focal length of a concave lens का two meter है तो power क्या होगी वो हमने find out करना है तो power जो होते है वो क्या होता है वन अपॉन एफ होता है अब क्योंकि यह two meter है ठीक है तो यहां पर हमने one minus two कर दिया और उसके बाद जो है यहां पर जब आप उसके cutting करोगे तो यह minus 0.5D हो जाएगा क्योंकि concave lens है इसलिए माइनस में जाएगा ठीक है अगला जो question है वो क्या है how would you distinguish experimentally between an alcohol and a carboxylic acid तो इन दोनों में experiment के थुरुक इस तरीके से आप जो है वो difference यह वो करोगे तो जो alcohol होता है it does not change the color of litmus, litmus पेपर होता है इसका color change नहीं होगा जबकि जो carboxylic acid है वो blue से red में change हो जाएगा ठीक है कहता है baking soda यानि कि sodium bicarbonate के साथ यह alcohol react नहीं करता जबकि जो carboxylic acid है वो react करेगा और carbon dioxide जो है ठीक है तो co2 जो है basically ऐसे लिखा जाएगा co2 उसको release करेगा ठीक है by heating in alkaline potassium तो जब alcohol को alkaline potassium per magnet solution के साथ जो है वो गरम किया जाएगा जो pink color है alcohol उसे गायब कर देगा बहीं पर जब carboxylic acid को जो है वो मतला कि इस alkaline potassium per magnet solution उसके साथ जो है वो react किया जाएगा यह heat किया जाएगा तो pink color पे कोई भी असर नहीं पड़ेगा ठीक है next जो है वो आपको five marks के question जो है वो पूछे गए है और इसको जो है किसी तीन question को अपने attempt करना है सबसे पहला question है differentiate between sexual reproduction and a sexual reproduction ठीक है इसके बाद it does not require the production of sex organs इसमें वो sex organs की जरुवत नहीं होती है जबकि sexual reproduction के लिए sex organs की जरुवत होती है the reproductive unit is called gamut which is unicellular and haploid तो यहां पर बेसिकली आप सीधा इसके साथ ही connect कर दो ठीक है कि इसके लिए sex organs की जरुवत होती है it does not involve a fusion of cells इसमें जहें वो cells का fusion नहीं होता ठीक है formation of sex organs are essential तो यह point जहें वो उपर नीचे हो गया इस point को आप हटा दो ठीक है यह इसके साथ आ गया यह वाला point इसके साथ है इसके बाद इसमें जहें वो new individual डेवलप करेगा fusion की वज़े से product of two gametes ठीक है जब दो gametes आप उसमें मेलेंगे तो एक new individual डेवलप होगा new individual genetically similar to the parent parents से similar होंगे ठीक है जबकि जो new individual are generally different from either of the two parents ठीक है तो जो new basically जो है यह दोनों parents के कहते हैं न कि parents के लक्षन जो है वो बच्चों में आते हैं ठीक है अगर पापा के आखों का color जो उनके मदर उसके बानों का color तो वो चीज़े जो है वो यहां पर देखने को मिलेगा ठीक है इसके बाद है it does not introduce variability इसमें variable नहीं होता क्योंकि single parent होते है as it is जो है वो similar बिल्कुल आ जाता है जो new individual है जबकि यहां पर variety जो है वो देखने को मिलेगा या कह सकते हो कि variability जो है वो देखने को मिलेगी जो है वो इस point को जो है वो remove कर देना ठीक है five points जो है वो sufficient है next question है इसी का बी पार्ट है right two advantages of sexual reproduction over a sexual reproduction तो sexual reproduction के फाइदे बताने है और sexual reproduction के compare करते हुए तो जो sexual reproduction है ज्यादा variations जो है वो आते हैं thus it ensures survival of species in a population तो इस तरीके से प्रजातिया जो है वो सुरक्षित रहती है ठीक है और दूसरा जो इसका benefit है वो है the new formed individual has characteristic of both the parents तो जो नया जो कह सकते हो individual पैदा होगा उसमें दोनों ही parent के लक्षन जो है वो देखने को मिलेंगे ठीक इसके बाद question है वो पूछा गया है आपसे कि जो flower है उसका जो है वो अपने diagram जो है उसको label करना है ठीक है तो आपको इहां पर बताया है इसके बाद जो next है what are the changes seen in girls in the time of puberty, puberty के time में लड़कियों में कौन-कौन से बतलाव देखने को मिलेगा वो बताना है ठीक है तो उनक जाएंगे जो उनके reproductive organs है उनमें maturity आजाएगी menses आने शुरू हो जाते हैं ठीक है इसके अलावा जो है वो skin जो है वो oily हो जाती जिस वज़े से pimples वगरा जो है वो आने शुरू हो जाते है ठीक है यहां पर जो है वो next question आपको दिया गया है metal and non metal में difference बताना है तो chemical properties के according सब cases जो है चेक हेड तो अब सहतों सहां वह जो होते हैं फिर ईसके डिशन के साथ हीच किया जाता है तो वह द्व आहरे जो की बेस होते हैं nature में बिल्या सबफिते हैं जब को जबनेंट एकाम फ़चाही जडिए आवा ज्डू कर देते हैं। और पॉज़े ने gibtisumin युडरियं कन locked हो जाते हैं जब्की यह इल्अट्रो नेगेटिव होते हैं यह इलेक्ट्रों को गेन करते हैं और नेगेटिव आयन जो है वो बन जाते हैं मैटल जू छो होते हैं सिनन का oluyor है और यह चुल्ब pendri जो है और यह जू ढक्रमीज gener उधल जू तरuma है और Hail हो जो है वह मेटल की बनी होती है जबकि जो स्वाइब ग्रफाइट को छोड़ के next है जितने भी मेटल हो टे है ठीक है वह सभी लिखन के मर्किरी के ठीक है जबकि जोम आफ मेतल है वह solid liqvर जा ど genau in या तो यह question आपने अटेम्ट करना था या next question है कि Amphoetric Oxide क्या होता है, दो एक्जामपल आपने इसके बताने हैं तो Oxides जो कि Acid और Oxide that reacts with both acid and bases to form salt and water तो Oxide जो कि Acid और Base दोनों के साथ react करता है और प्रोड्यूस क्या करता है salt and water उसको हम लोग Amphoetric Oxide कहते हैं Amphoetric Oxide show properties of both acids and bases तो यह जो होते हैं वो Acid and Base दोनों के प्रोपर्टी जो है वो शो करते हैं Lead Oxide जो कि है PbO and Aluminium Oxide जो कि है Al2O3 ठीक है अगला question है Why do Ionic Compound have high melting point? तो जो Ionic Compound होते हैं उनका melting point हाई क्यों होता है तो Ionic Compound है वो strong electrostatic force of attraction between the ions तो इनके ions के बीच में बहुत जादा strong electrostatic forces होता है therefore it requires a lot of energy to overcome these forces तो इस forces बाहर निकलने के लिए काफी energy की ज़रुत होती है जो Ionic Compound है उनका melting point काफी जादा high होता है ठीक है? अगला question है ohms law क्या है how will you verify ohms law in the laboratory लबोरेटरी में जो आप इसको किस तरीके से verify कर सकते है तो basically ohms law जहें वो क्या बताता है कि आप electricity मतला कि basically आप जितना volt बढ़ाओगी ठीक है? यह battery जो है वो आपने जैसे पहले 6 volt की लगाई थी ठीक है तो bulb जो है वो glow कर गया था बट मतला कि ठीक ठाक glow कर गया था बट अगर वही पर 3 volt की लगाओगी तो यह थोड़ा कम glow करेगा bulb जब आपने 12 volt का लगा दिये तो वो जादा जो है वो मतला कि जादा glow करेगा तो basically हम लोग कह सकते हैं कि जैसे आप जो है वो कह सकते हो कि जो वोल्ट जो है वो basically या current जादा इसको दोगे तो यह उतना ही जो है वो मतला कि जादा glow या कम करेगा तो यह directly proportional वी जो है वो i के directly proportional है ठीक है तो जिस वज़े से जो है वो इस तरीके का graph जो है जो upward जो है वो स्लोप शो हो रहा है ठीक है तो उसमें जो है वो यह शो होगा इसके बाद जो अगला question है कि एक electric heater है of resistance 8 ohm draws 15 a from service means for 2 hours calculate the rate at which heat is developed in the heater तो किस rate पर जो है वो यहां पे heat develop होगी वो आपने बताना तो resistance 8 ohm है जो current है जिसको कि हम आई से शो करते है वो 15 ampere का है time हमें 2 hours दिया गया है जिसको हमने second में convert कर दिया है ठीक है तो 7200 second हो गया rate at which heat is developed the power of जो heater है वो क्या है P is equal to I यानि कि जो current का square और R इनको multiply कर दोगे तो I हमारा 15 है उसका square into 8 और उसके बाद इसे multiply कर दोगे तो total answer जो है वो कितना जाएगा 1800 वोट आ जाएगा ठीक है इसके बाद जो अगला B part है इसका वो है why a series arrangement not used in domestic circuit तो जो domestic circuits होता है उसमें series arrangement का इस्तमाल क्यों नहीं किया जाता जाता क्योंकि जो parallel connection होता है इसमें जो device की जो effectiveness है ठीक है वो basically जो है वो कह सकते हो कि reduce हो जाती है circuit पे और अगर एक पे जो है वो असर होता है ठीक है या जो है वो एक device काम करना बंद कर देता है तो इसका दूसरे पर असर जो है वो नहीं पड़ता इसी वज़े से हम लोग जो parallel connection है उसको जो है वो domestic circuit के लिए यूज करते हैं as compared to series arrangement तो बच्चों यहां पर हो जाती है हमारी वीडियो खर्पन इनके सब को कोई भी doubt है तो आप comment कीजिए आपको reply करने के पूरी पूरी कोशिश करूंगी thank you very much and all the best for your exams bye-bye